चलिए अब हम अस्पताल इस पाठ के चित्र का निरीक्षण करने के बाद उसका वर्णन करते हैं। इस चित्र में अस्पताल का दृश्य दिखाया गया है। अस्पताल में डॉक्टर, नर्स, मरीज दिखाई दे रहे हैं। अस्पताल में सामने ही एक काउंटर लगा है, जहाँ एक स्त्री और एक पुरुष काम कर रहे हैं। यहाँ रोगी का नाम, पता आदि लिखा जाता है और यहाँ से रोगी को उपयुक्त विभाग में भेजा जाता है। काउंटर पर एक व्यक्ति वहाँ से मिला एक पेपर देख रहा है। काउंटर पर एक सूचना पट भी लगा है, जिस पर लिखा है, शांति बनाए रखें। अस्पताल में कुछ लोग कुर्सी पर बैठे हुए हैं, जो अपनी बारी की प्रतीक्षा यानी इंतज़ार कर रहे हैं। एक व्यक्ति अपनी फाइल बताकर डॉक्टर से कुछ पूछ रहा है और डॉक्टर उसकी फाइल देख रहे हैं। एक नर्स अस्पताल का यूनिफॉर्म पहने हुए एक महिला को व्हील चेयर पर लाती हुई दिखाई दे रही है। महिला का पैर फ्रैक्चर है, जिस पर प्लास्टर बंधा है। नर्स के पीछे ही एक वार्ड है। वहाँ एक व्यक्ति खड़ा है, जिसके ऊपर आईसीयू लिखा हुआ है। आईसीयू का फुल फॉर्म होता है इंटेंसिव केयर यूनिट, जो एक विशेष वार्ड होता है, जहाँ गंभीर रूप से बीमार लोगों को इलाज किया जाता है और करीब से नज़र रखी जाती है। इधर पास ही दीवार पर दो सूचना पट लगे हैं, जिन पर नेत्रदान और रक्तदान महादान लिखा हुआ है। यहाँ वार्ड में से एक यूनिफॉर्म पहना हुआ वार्ड बॉय बाहर निकलता हुआ दिखाई दे रहा है। वार्ड पर एक सूचना लिखी हुई है, रोगी से अधिक बात ना करें। वार्ड के सामने ही एक स्त्री गोद में एक शिशु यानी बच्चे को लिए खड़ी है। उसके साथ एक बालक भी है।
सामने ही द्वार पर एक डॉक्टर खड़ा दिखाई दे रहा है। द्वार पर रोगी से मिलने के समय से संबंधित सूचना लिखी हुई है, जिस पर लिखा है, रोगी से मिलने का समय सुबह आठ से दस, शाम चार से सात बजे तक। चित्र में एक और सूचना लिखी हुई है, छोटा परिवार सुखी परिवार। यहाँ कॉर्नर पर कचरा डालने के लिए एक कूड़ादान रखा हुआ है ताकि अस्पताल में स्वच्छता बनी रहे। तो प्यारे बच्चों, आपको अस्पताल का चित्र वर्णन समझ में आ ही गया होगा। हम ऐसी कामना करते हैं। धन्यवाद।